ये तो सब जानते हैं कि मादवी दिक्षित बलिवुड की बेहतरीनेक ट्रेस में से एक है अलाकि आज कल वो फिल्मों में कम ही नजराती है लेकिन फिर भी उन्होंने बलिवुड को कई सुपर हिट फिल्में दी है बरहलाल मादवी की फिल्मी दुनिया के बारे में तो हर कोई जानता है लेकिन उनकी परसनल लाइफ के बारे में काफी कम लोग जानते है जी हाँ अब ये तो सब को मालुम है कि माधुरी दिक्षित की शादी एक डॉक्टर से हुई है जो अमेरिका में रहते हैं मगर इसके इलावा भी ऐसी कई बाते हैं जो आप नहीं जानतें आपकी जानकारी के लिए बता दे की माधुरी के पतिक का नाम श्री राम नेने है हालाकि श्री राम नेने को पहले कोई नहीं जानता था लेकिन माधुरी से शादी करने के बाद पूरी दुनिया उन्हें जानने लगी है वैसे आपको जान कर ताज़ुब होगा कि जिस व्यक्ति को माधुरी से शादी करने के बाद पहचान मिली वो खुद ही माधुरी दिक्षित को नहीं पहचानता था जी हाँ दरसल माधुरी और डॉक्टर नेने का रिष्टा माधुरी के माता-पिता ने तै किया था ऐसे में जब डॉक्टर नेने की सगाई माधुरी दिक्षित से हुई तब उन्हें ये मालूम नहीं था कि माधुरी कितनी बड़ी एक ट्रेस है गवर तलब है कि एक इंटर्व्यू के दोरान खुद माधुरी की बहन ने ये बताया था कि डॉक्टर नेने मीडिया से काफी दूर रहते है इसलिए उन्हें ये मालूम ही नहीं था कि माधुरी बहुत बड़ी एक ट्रेस है मगर माधुरी से सगाई करने के बाद उन्हें माधुरी दिक्षित की प्रसिद्धी के बारे में पता चल ही गया बता दे कि जब डॉक्टर नेने को माधुरी दिक्षित के बारे में पता चला तो वे हम माधुरी की कुछ फिल्मों को अपने घर में ले आए जी हां यहां तक कि उन्होंने माधुरी की कुछ फिल्मों को बड़े आराम से बैठ कर देखा यानि अगर हम सीधे शब्दों में कहे तो माधुरी की फिल्में देखने के बाद डॉक्टर नेने को इस बात की तसली हो ही गई कि माधुरी दिक्षित वास्तव में कितनी बड़ी एक ट्रेस है हाला कि जब दुनिया भर को इस बात का पता चला कि डॉक्टर नेने माधुरी दिक्षित को नहीं जानते थे तब यह जानने के बाद हर कोई हैरान रह गया दरसल माधुरी दिक्षित अनुपम खेर के एक शो में गई थी बता दे कि इस दौरान उन्होंने अनुपम खेर से अपने जीवन से जुड़ी कई बातें शेयर की थी और इसी दौरान माधुरी ने ये भी बताया था कि डौक्टर नेने उन्हें शादी से पहले एक आम इंसान ही समझते थे याने उन्होंने माधुरी की एक भी फिल्म नहीं देखी थी जबकि माधुरी को डौक्टर नेने की यही बात बेहत पसंद आई है जी हां वास्तव में मादुरी दिक्षित एक ऐसा ही पार्टर्नर चाहती थी जो उनकी वास्तविक शक्सियत से प्यार करें ना कि उनकी प्रसिद्धी देख कर उन से शादी करें शायद यही वजय है कि माधुरी दिक्षित ने डॉक्टर नेने को ही अपने लाइफ पार्टरनर के रूप में चुना और आज वो अपने परिवार के साथ बेहद सुखी जीवन व्यतीत कर रही है बता दे कि माधुरी और डॉक्टर नेने के दो बेटे भी है